Hello guys, welcome back to Ncert portal. और आज जो है हम लेके आए हैं आपके लिए वो मोस्ट इम्पोर्टेंट topic है, और जो आज हम समझने वाले हैं वो आपका ये जो एग्जांपल है 3.3 कि ऑब्टेन करना हमें जो क्वेश्चन जो motion की हमने जो ऊपर करी थी ग्राफ को देखते हुए उनको calculus की हेल्प से। तो calculus जो होता है वो हमने आपको बता चुके हैं क्या होता है। सिंपल सी जो भी हम क्या करते हैं मैथमेटिकल जो हमारे कुछ पहले से रूल बने हुए हैं, जैसे डिफरेंशिएशन बना हुआ, इंटीग्रेशन बना हुआ है, मतलब बहुत सारे ऐसे मैथ में रूल्स हैं, तो उनका यूज़ करके उन फॉर्मूले उन मेथड का यूज़ करके हमें क्या करना है, इस equation of motion को निकालना है। तो उसमें जो हमारे लिए कैलकुलेशन में से जो सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे यूज़फुल जो चीज़ होने वाली वो है इंटीग्रेशन। तो अभी हम जो समझने वाले हैं वो इंटीग्रेशन को समझने वाले हैं। इंटीग्रेशन किस तरह से इसमें हमें हेल्प करेगा, इंटीग्रेशन हमें कैसे हेल्प करेगा और इंटीग्रेशन के लिए कैसे कौन-कौन से फॉर्मूले हैं जिनका यूज़ करके हम आगे बढ़ सकते हैं। तो ज़रा पूरी बातें हम कर लेते हैं, उसके लिए हम आपको पहले तो आपका जो है ले ले चलते हैं ना आपको। तो चलिए आइए इस यहाँ पे हम इंटीग्रेशन को समझ लेते हैं। तो अब इंटीग्रेशन को समझने के लिए हम शुरुआत कहाँ से करें पहले वो देखिए। देखो इंटीग्रेशन जो होता है वो अपोजिट होता है डिफरेंशिएशन के। डिफरेंशिएशन का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो कि बड़ी चौड़ी है, एक लंबी है, तो उस चीज़ को तोड़ना, उस चीज़ को छोटा करना, वो होता है डिफरेंशिएशन का काम। अब किसी चीज़ जो छोटी हुई है, पहले से ही टूटी हुई थी या छोटे छोटे उसमें टुकड़े थे, अभी जो मैं छोटे छोटे टुकड़े बोल रहा हूँ वो क्या बोल रहा हूँ मैं असल में, देखिए हम जो बोलते हैं वो ये है कि जो आप अभी अपने ग्राफ देखते हो, जो हम अभी बनाते हैं ऐसे करके जो ग्राफ बनाते हैं, तो अब देखो जरा ध्यान से सुनो, पहले तो बात है ना, भागने की ज़रूरत नहीं है। आप सोचने लगो सर तो क्या मालूम क्या बता रहे हैं क्या पढ़ा रहे हैं, भाई पहले समझ लो मैं क्या बोल रहा हूँ क्या नहीं बोल रहा हूँ, पहले देख तो लो जरा। देखो मैंने ये ग्राफ बनाया है ना आपका, बिल्कुल ऐसे करके कोई ग्राफ बनाया, ये आपका कोई ग्राफ बन गया है, बन गया है। अब मैंने कहा कि इसमें क्या था मेरा ग्राफ में, कहीं यहाँ से लेके कोई मेरा एक पॉइंट ये था टी टू और एक पॉइंट मेरा कहीं था ये टी वन था। क्लियर है, बहुत शानदार। ये मेरा टी वन था, ये इधर ये टी वन था, ये टी टू था, और यहाँ कहीं पे वही वेलोसिटी थी मेरी कोई we one थी, और यहाँ कहीं वेलोसिटी मेरी we to थी। ऐसे करके अब कई बार हम देख चुके हैं, बहुत बार ये बातें हो चुकी हैं। तो अब इनमें हम कर क्या रहे थे, डिफरेंशिएशन में क्या कर रहे थे कि हम इस टी वन और टी टू को छोटा करते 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 कहाँ ला रहे थे, यहाँ पे कहीं इस पॉइंट पर ला रहे थे, कहीं बीच में ला रहे थे, यही कर रहे थे हम। इंटीग्रेशन क्या करता है इस चीज़ में हमें हेल्प, कि वो ये करता है कि जिन पॉइंटों को, मैं फिर से लगाता हूँ वही चीज़, कि जिन पॉइंटों को हम इधर छोटा करते हुए ला रहे हैं, इंटीग्रेशन क्या करता है कि इनको जो है छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़ते हुए जोड़ते हुए क्या करता है, ये पूरा हमें ये एरिया दे देता है। मतलब कि ये जो आपको एरिया दिख रहा है ना, हमने आपसे कहा कि हमें आप ये बताओ कि यहाँ से लेके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच में ये जो पूरा हुआ फैला हुआ है तो इसका एरिया क्या है, कैसे बताओगे आप? देखो यहाँ पे आप जो अपने रूल है ना वो नहीं लगा सकते। आप सोच रहे होगे कि हम ऐसा करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक का निकाल लेंगे, अच्छा अच्छा ये तो रेक्टेंगल बन गया है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये तो ट्रायंगल बन रहा है, ये क्या बन रहा है भाई कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो आप ये जो फंडे है ना वो नहीं लगा सकते यहाँ पे। आपको एरिया कहाँ से कहाँ तक चाहिए, आपको जो एरिया है वो पूरा चाहिए, ये चाहिए एरिया। और यहाँ पे आप यदि उसमें ट्रायंगल बारे वो लगाओगे ऐसे करके कि हम सोचेंगे इसको ट्रायंगल में बांट लें या रेक्टेंगल ऐसे कुछ कुछ चीज़ में बांट लें, तो बटने वाला नहीं है ये, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा है ये कैसा है आपका, ये इस तरह से कर्व गया हुआ है। तो जो इंटीग्रेशन है वो हमें ये हेल्प करता है कि वो ये छोटे छोटे टुकड़े जो हमने डिफ्रेंशिएशन से किए हुए थे, मतलब इसको हमने ऐसे बारीक छोटे छोटे टुकड़े में बांटा था, तो उनको ये क्या करता है बिल्कुल ही जोड़ते हुए चला जाता है। हमने कहा यहाँ से जो टी वन है उसकी वैल्यू हमने कह दी दो, दो थी कुछ, और यहाँ कहीं पे पाँच थी। तो इंटीग्रेशन क्या करता है कि दो से लेके पाँच तक, दो से लेके पाँच तक का इस कर्व के अंडर कितना एरिया आ रहा है वो हमें निकाल के दे देता है। ये काम होता है इंटीग्रेशन का। क्लियर है? अब जो ये इंटीग्रेशन का काम होता है तो ये इंटीग्रेशन इसको करता कैसे है, तो उसको भी हमें समझना पड़ेगा कि ये जो काम है, जैसे कि इसको जो है बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों को इसने बिल्कुल उसमें बांट दिया या हमें ये पूरा बता दिया कि भाई साहब उस एरिया, उस जो कर्व है उसका क्या एरिया होगा, तो ये कैसे करेगा। तो देखिए इसके लिए कैसे ये करता है, मैं पहले तो कर्व बना लेता हूँ क्योंकि वो थोड़ा सा आपको विजिबल नहीं था सही से, तो हमने ये कर्व बना लिया है। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए यहाँ से लेके यहाँ तक का एरिया चाहिए, है ना। कहाँ से कहाँ तक चाहिए हमें, यहाँ से लेके यहाँ तक का एरिया चाहिए कि यहाँ पर जो है हमने कहा दिया कि हमें इसके बीच का एरिया बताओ कि इस पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक क्या एरिया होगा। हमने इसकी वैल्यू दे दी कुछ दो दी, इसकी पाँच दे दी। हमने कहा दो से लेके पाँच तक हमें एरिया बताओ क्या होगा। अब कैसे करें इसको, तो इंटीग्रेशन हमें ये बोलता है कि जिस भी कर्व का आप एरिया निकाल रहे हो पहले तो उस कर्व की आपको इक्वेशन पता होनी चाहिए। मतलब कि जहाँ से ये दो से लेकर आप पाँच तक निकालने वाले हो तो पहले आप ये पता कर लो कि ये बन कौन सा शेप रहा है या क्या हो रहा है। इसके आप पहले इक्वेशन निकाल के हमें दे दो, हम आपको उस इक्वेशन का आप क्या करिएगा, इंटीग्रेशन करिएगा और उसकी वैल्यू आपको जहाँ से जहाँ तक निकालनी है, आपको जो है दो से लेकर पाँच तक निकालनी है, दो से पाँच तक निकाल लो, दो से छः तक निकालनी है, दो से छः तक निकाल लो। मतलब कि आपको सबसे पहले तो इस कर्व की इक्वेशन पता होनी चाहिए। फर्स्ट थिंग मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एरिया निकालने के लिए इंटीग्रेशन की हेल्प से पहला जिस कर्व के आप अंडर एरिया निकाल रहे हो पहली उसकी आपको इक्वेशन पता हो, तभी आप आगे बढ़ सकते हो। दूसरा आपको जो है वो पॉइंट्स पता हो कि आप कहाँ से कहाँ तक निकाल रहे हो, है ना, वो पॉइंट्स पता हो। जैसे मैंने आपको दो दिए, पाँच दिया, इस तरीके से। तो पहला आपको क्वेश्चन पता हो, पॉइंट पता हो, तभी आप आगे बढ़ सकते हो इंटीग्रेशन में। अब जो इक्वेशंस होती हैं वो हम इनको ड्राइव भी कर सकते हैं, इक्वेशन हम बना भी सकते हैं, लेकिन इतनी लंबी हमें अपनी physics में नहीं जाना, हम इक्वेशन वगैरह को नहीं बनाएंगे और ना ही हमें कोई पॉइंट की ऐसी ज़रूरत होगी। ये सारी चीज़ें हमें गिवन रहेगी, हमें क्वेश्चन भी गिवन रहेंगी, हमें पॉइंट्स भी गिवन रहेंगे। हमारा काम इतना होगा कि हम इंटीग्रेशन लगाएं और उसका एरिया निकालें। अब इंटीग्रेशन लगाएं कैसे भाई साहब, इसके लिए कुछ एग्जाम्पल तो होने चाहिए। तो देखिए पहले हम एग्जाम्पल दें उससे पहले कुछ फॉर्मूले मैं यहाँ पे लिस्ट कर देता हूँ, मतलब मैं लिख देता हूँ जिन जिन को हम लगा के इस पर आगे बढ़ेंगे। जैसे के लिए पहला याद रखिए, इंटीग्रेशन में जो पहला आपका फॉर्मूला है वो ये है कि किसी भी एक सिंपल चीज़ का इंटीग्रेशन आप करोगे, जैसे मैंने कहा one d x, two d x, three d x, four d x. D x यहाँ पे क्या है, एक छोटा सा टुकड़ा है, और ये जो मैंने इस तरह से ये बनाया है ना, ये सांप जैसा, वो होता है आपका क्या बताता है, इंटीग्रेशन का साइन है। मतलब कि आप किसी भी कर्व की बात कर रहे हो, इस तरह से वो कोई कर्व है आपका, और उस कर्व में आप कहाँ से एरिया निकाल रहे हो। देखो इसमें जो है लिमिट भी होती हैं। लिमिट इसमें कैसे होती हैं कि यहाँ पे आपसे बोल देगा कि भाई आप जो है कहाँ से जीरो से लेके टू जा रहे हो, या आप जो है टू से लेके आप जो है कहाँ जा रहे हो, इसको मैंने मिटा दिया। देखो आप जो है कहाँ से कहाँ जा रहे हो, तो आप जो है इधर ऐसे हो सकता है कि आप टू से फाइव जा रहे हो, तो वो यहाँ पे हमें पुट करनी होती हैं। हो सकता है हमें पॉइंट ना भी दिए हों तो भी हम एरिया तो निकाल लेंगे, लेकिन पॉइंट से ये स्पेसिफाई हो जाता है कि हम कहाँ से कहाँ तक का निकाल रहे हैं। और हमारी physics में हम जो भी करने वाले हैं, अभी हम डेरिवेशन करेंगे जिन क्वेश्चनों की, तो उसमें पॉइंट का होना अनिवार्य है। उसके लिए हमें इन पॉइंट्सों में क्या करना होगा, सिंपल से हम कोई भी लेट कर लेंगे, हम बोल देंगे टी वन से लेके टी टू बोल देंगे। और यहाँ पे जो मैंने ये पोर्शन लिखा है, ये वन डी एक्स लिखा है, इसका मतलब है कि जिस भी चीज़ का मैं निकाल रहा हूँ उसकी एक क्वेश्चन है। मैंने आपसे कह दिया कि भाई साहब मेरा यहाँ पे जो ये कर्व था, इसमें ये जो मुझे मिल रहा है, ये क्वेश्चन जो मिल रही है वो मुझे ऐसी क्वेश्चन मिल गई कि ये क्वेश्चन मिल गई मिल गई भाई साहब कैसे करके कि डी ए करके मिला। ये जो था मेरा डी ए था, कुछ थ्री डी ए था, है ना, मतलब इसमें ये ए जो है वो एक्सेलेरेशन है। तो जब मैं इसका इंटीग्रेशन करूँगा तो इंटीग्रेशन होने के बाद मुझे क्या मिलेगा, सभी जानते हो एरिया मिलेगा। तो इसका मैं इंटीग्रेशन करूँ कैसे, तो उसके लिए मैंने जैसे आप आपसे रूल कहा कि पहला जो है वन डी एक्स का रूल लिख लीजिए। और ये होता है कि जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे, इन पॉइंट्सों को मैं क्या ले लेता हूँ, आपका भी इग्नोर कर देता हूँ, है ना। अभी हम लिमिट पुट करना आपको नहीं बता रहे हैं, आपको मैं पहले ये बता देता हूँ उसका होगा क्या। तो किसी भी वन डी एक्स का इंटीग्रेशन जो होगा वो आपको क्या देगा आंसर, आपको ये देगा भाई साहब एक्स प्लस सी देगा। सी यहाँ पे होता है क्या, कोई भी कांस्टेंट। हम जो कांस्टेंट आपका डे डिफ्रेंशिएशन के समय इग्नोर कर देते हैं, जीरो मान लेते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पे ये इंटीग्रेशन में आ जाती है। मतलब कि जब आप इसमें वैल्यू वगैरह को लिखोगे तो सी के वैल्यू मिल जाएगी आपको। तो सी को हम ऐसे ही लिख देंगे और ये बताएगा कांस्टेंट वहाँ पे। एक्स इसलिए आया क्योंकि हमने इस डी एक्स को इतना जोड़ा कि वो आखिरी में हमें उसकी पूरी की पूरी वैल्यू मिल गई, एक्स मिल गया, है ना। अब हो सकता है कि आप एक्स को जो है दो से लेके पाँच ले गए हों या तीन से लेके छः ले गए हों, तो वो हम कैसे करेंगे, फिर इसमें हम लिमिट को पुट करते हैं ऐसे करके, हम दो से पाँच करते हैं। मतलब कैसे होता है वहाँ पे केस, फिर वहाँ पे जैसे हम दो से पाँच ले जाते हैं तो हम बोलते हैं कि भाई साहब पहले मैंने एक्स की वैल्यू रखी कितनी आपकी, पहली वाली रखी मैंने पाँच रखी, फिर मैंने पाँच में से ये दो हटाया तो मुझे मुझे कैसे मिलता, तीन मिलता। तो इस तरह से ये खेल होता है। लेकिन हो क्या खेल यहाँ पे रहा है कि मेन जो खेल है वो आपको याद रखना है कि वन डी एक्स का जो है इंटीग्रेशन एक्स प्लस सी होगा। उसी तरीके से दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है, दूसरी चीज़ मैं एक और लिखवा देता हूँ आपको कि आपका ऐसे कोई केस बन रहा है जिसमें कि हमारा ये जो आ रहा है, ये जो चीज़ मेरी आ रही है वो किसी पावर में आ रहा हो, मतलब जो मेरा एक्स दी पावर एन हो और उसका मैं जो है इंटीग्रेशन कर रहा हूँ। ये डी एक्स मैंने क्यों फिर से लिखा है, क्योंकि यहाँ पे जो होगा हम उसके ही यहाँ पे लिखेंगे। यदि यहाँ पे ए होता तो हम यहाँ पे डी एक्स की जगह पे यहाँ पे ए ही लिखते। यदि ऐसा का भी दे दिया आपको भाई साहब, ये दे दिया एक्स की पावर एन और यहाँ पे दे दिया आपका क्या, इधर इधर दे दिया आपको ए, तो इस केस में इंटीग्रेशन होगा ही नहीं उसका, है ना। मतलब यहाँ पे आपको जो वैल्यू मिलनी थी वो मिलेगी नहीं। मतलब आप जो है ले कोई वैल्यू रहे हो और किसी दूसरे की रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहे हो तो ऐसा नहीं होता। आप जो चीज़ यहाँ पे लिख रहे हो, एक्स लिख रहे हो, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखनी होगी। तो यहाँ पे हमने लिख दिया एक्स की पावर एन, तो एक्स की पावर एन का मतलब ये है कि एन की वैल्यू क्या हो सकती है, वन हो सकती, टू हो सकती, जीरो हो सकती, कुछ भी हो सकती है ना। तो हमने उसको एन लिख दिया। तो इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो हमें जो रूल देगा या जो हमें वैल्यू देगा वो इस तरह से देगा कि x की पावर जो n रहेंगी उसमें प्लस का वन होगा। मतलब यहाँ पे यदि x की पावर वन होती तो x का स्क्वायर हो जाता है, x की पावर टू होती तो x का क्यूब हो जाता है, x की पावर थ्री होती तो x का फोर पावर हो जाती। इस तरह से इसमें एक जुड़ेगा। नीचे भी इसके ऐसे ही होगा कि जो हम पावर इधर एन प्लस वन करेंगे ऊपर भी वो एन प्लस वन इसमें डिवाइड में चलेगा। मतलब जैसे इसकी पावर कितनी थी, वन थी, तो वन प्लस जो है टू हो जाएगा और टू यहाँ पे नीचे जाएगा, मतलब कि इधर नीचे जाएगा। और यहाँ पर सी जो है एज इट इज़ रहेगा। सी यहाँ पे कांस्टेंट की तरह वर्क करेगा, हमें वो ये बताएगा कि यहाँ पे कोई भी चीज़ ऐसी है जो कि आ सकती थी, लेकिन आपने डिफरेंशिएशन के समय उसको इग्नोर कर दिया था, लेकिन यहाँ पे आपको सी लिखना जरूरी रहता है। अभी हम जो फिजिक्स में derivation करेंगे उसमें सी का इंपॉर्टेंस इतना है नहीं, क्योंकि सभी चीज़ें वेरिएबल हैं और उसमें हम सी को कांस्टेंट को लिखने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो तो मैंने आपको बताए हैं वो तो एक क्या है आपको मैंने अभी के लिए जो यूज़ के हिसाब से बता दिए हैं।
लेकिन अभी ऐसे इसमें बहुत सारे फॉर्मूले हैं जो कि आपको कई जगह यूज पड़ेंगे और ये जो खासकर जो आप पढ़ोगे वो आपकी क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे। तो अभी से आपको इतना दिमाग पे जोर नहीं देना है कि सर ये फॉर्मूले कहाँ से आ गए, एक्स जो हम वन डी एक्स कर रहे हैं उसमें ये एक्स क्यों मिल रहा है, एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो एक्स की पावर एन प्लस वन क्यों मिल रहा है। तो इस पर आप मत जाइए, क्योंकि ये जो चीज़ है आप वो क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे। अभी इन चीज़ों का जो यूज़ है वो सिंपल इतना है कि अभी इनको जैसे मैंने लिखा वैसे याद रखिए। अब मैं एग्जांपल और करा दूंगा आपको कैसे यूज़ होता है, लिमिट लगा के करा दूंगा, जिससे कि आपको क्या होगा कि इनका यूज़ भी करना आने लगेगा और हमारी जो डेरिवेशंस हैं वो भी करनी आने लगेंगे। तो आपको फालतू इधर उधर नहीं भागना है कि सर अब ये कैसे क्या आ गया, तो उतना दिमाग पर जोर देने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपको इतना क्लियर हो गया होगा कि भाई साहब ये दो फॉर्मूले, अब इन दोनों फॉर्मूले का यूज़ करते हुए ज़रा हम क्या करते हैं, कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं और उन एग्जाम्पलों को लेने के बाद अब सीधे हम बढ़ेंगे आपकी डेरिवेशन की तरफ। तो ज़रा एग्जाम्पल देख लो। तो सबसे पहला कुछ एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, जैसे के लिए है ना, कुछ दूसरा कलर ले लेते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पर हमने लिया, देखिए मैं एग्जाम्पल अच्छा से ले लेता हूँ जो आपका अवेलेबल। तो जैसे के लिए हम ले लेते हैं भाई साहब x का हमें ऐसे इंटीग्रेशन कीजिए कि x की पावर है इस तरह स्क्वायर है और ये डी एक्स है, और हमें बताइए कि इसका इंटीग्रेशन क्या होगा। अभी लिमिट नहीं लगाइए, लिमिट लगा के बता दूंगा कैसे करना है लिमिट के संग। तो पहले तो हमें सिंपल ये दे दिया, अब इसका इंटीग्रेशन करिए आप कैसे करोगे, बहुत आसान है। अब भी ऊपर आपने देखा क्या होगा, यहाँ पे सीधा x जो हमारा टू है तो टू एन की तरह वर्क कर रहा है और एन में एक जुड़ेगा, मतलब कि x का क्यूब हो जाएगा। नीचे भी वही चीज़ होगी, तीन एज it is रखा जाएगा और प्लस का सी एज it is रह जाएगा। हो गया क्लियर। यही करना आपको, चाहे यहाँ पे फोर हो, थ्री हो, फाइव हो, कुछ भी हो, इस तरह से आपको आगे बढ़ना है। और दूसरा देखिए ज़रा, अभी हम एक और ले लेते हैं। अब इसमें लिमिट का कैसे पुट होता है वो भी देख लेते हैं। तो जैसे अभी हमने क्या लिया, एक दूसरा एग्जाम्पल और ले लेते हैं। एग्जाम्पल लिया हमने कि हमारा क्या था भाई साहब, हमने ले लिया एक्स सिंपल और ये डी एक्स ले लिया और इसमें हमने लिमिट पुट कर दी भाई साहब टू से लेके फाइव ही कर देते हैं ना अब भी के जैसे ही, या दूसरा ले लेते हैं अच्छा सा, जैसे हमने पुट किया है यहाँ पे थ्री से लेके इधर फाइव तक है ना। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि अब हमारा लिमिट इसमें कैसे, तो देखिए सिंपल हो जाएगा इसमें। पहले तो भाई साहब जो x अभी पावर वन में है ये, हम इसको जो है अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये पावर टू में जाएगा और नीचे भी टू आ जाएगा। यहाँ पे हम लिमिट को पुट करेंगे इस तरह से, यहाँ पे है थ्री, यहाँ पे ये फाइव हमारा है, सी एज it is रह जाएगा। अब हम सभी जानते हैं, देखिए लिमिट को जब पुट करेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट जो होता है वो होगा ये ऊपर वाला, ऊपर वाला पुट होगा, फिर ये नीचे जो वाला है वो माइनस होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इधर x के जगह पे जाएगा फाइव और यहाँ पे स्क्वायर एज it is रह जाएगा टू। इधर हम जो है इसको इधर बाहर भी ले सकते हो आप चाहो तो इधर बाहर कर देते हैं। और यहाँ से नीचे हमारा ये पूरा हो गया है, इधर इसको टू एज it is रख देते हैं, माइनस का यहाँ पे क्या हो जाएगा ये थ्री का स्क्वायर ओवर ये टू रह जाएगा। अब जो टू हमारा इधर बाहर आ जाएगा कॉमन होके, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, माइनस थ्री का जो स्क्वायर होता है नाइन होता है। यहाँ से आप सब जानते हो कि भाई साहब five twenty five minus nine आपका जो होता है वो सिक्सटीन होता है, तो सिक्सटीन ओवर टू हमें दे देगा एट। ये सिंपल से हम यहाँ पे लॉजिक लगाएंगे और हमें पूरा आंसर आपका मिल जाएगा। यहाँ पे जो एट मिला है वो क्या बता रहा होगा, कहीं ना कहीं किसी भी एक क्वेश्चन का एरिया बता रहा होगा। तो ये जो होता है हमारा वो फंडा होता है इसको करने का, और यहाँ पे अब हम यही यूज़ करेंगे। अब कुछ आइडेंटिटीज ऐसी से हैं जो कि आपको आगे यूज़ आ जाएंगी, उनको ज़रा मैं लिस्ट आउट यहाँ पे कर देता हूँ और उनको एक एक करके बता देता हूँ कब कौन सी आइडेंटिटी लगेगी और उसका क्या आएगा। तो ज़रा देख लीजिए, मैं आइडेंटिटी पूरी लिख देता हूँ यहाँ पे। तो बस अभी के लिए जो आपको यूज़ आएगी physics में वो इतनी आइडेंटिटी है, उनको देख लीजिए एक बार। पहली जो हमने बता चुके हैं ये वाली वन डी एक्स और इसका ये होता है, दूसरी हमने आपको बता चुके हैं, तीसरी जो होती है वो साइन एक्स का होता है आपका इंटीग्रेशन, जो कि आपको माइनस माइनस का कॉस एक्स देता है, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन देता है, वो भी पॉजिटिव को याद रखना है आपको ये। उसके अलावा जो फिफ्थ है वो ए एक्स प्लस बी का है, जिसका इंटीग्रेशन आप करोगे तो ए एक्स प्लस बी इसका एक्स प्लस आपका वन हो जाएगा। ये जो हमने एक्स प्लस वन ले गए हैं उसको आप सिंपल ऐसे याद रख सकते हो कि एन प्लस वन मतलब कि पावर यहाँ पे बढ़ेगी, और यहाँ पे ये भी आप एन की तरह याद रखिए। तो ये पूरा आपको याद रख लेना है चार्ट। वैसे तो आपको मैं सौ से ऊपर आइडेंटिटी लिखा सकता हूँ, लेकिन अभी आपके लिए कोई यूज़फुल नहीं होंगी। वो जो यूज़फुल आने वाली हैं वो ये हैं, और जो भी आएंगी मैं वो आपको बताते चलूँगा। तो पहले इनको ज़रा याद कर लो, नोट कर लो जो जो मैंने आइडेंटिटी बताई है, और जो मैंने बताया बस उतना याद रखना। फालतू का कुछ भी आप दिमाग में मत लेके घूमिएगा कि सर इसका ये फॉर्मूले कहाँ से आ गए, कैसे क्या हो गया है। उनको यदि लेने बैठ गए तो physics से भी हाथ धो बैठोगे और कुछ आपको समझ नहीं आने वाला है। इसलिए बिल्कुल जो जो चीज़ें मैंने अभी आपको बताई उनको याद रखिएगा, लिमिट वगैरह कैसे पुट होती है उनको याद रखिएगा, और इसके अलावा जो भी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ आएंगी उसको हम अभी derivation में भी ले लेंगे। अब जरा मैं आपको derivation कराता हूँ जो कि आपकी किसकी है, ये जो डिस्प्लेसमेंट को वगैरह को लेके है, जो तीनों वो पांचों क्वांटिटीज़ का रिलेशन बनाना वो हम करा देते हैं, मतलब kinematic equation of motion एक बार ही derivation कर लेते हैं। तो इतना याद हो गया होगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए गाइस, तो यहाँ पे हमसे बोला रहा है, बोल रहा है सिंपल सा कि ऑब्टेन करिए equation of motion for a constant acceleration using a method of calculus. तो करते हैं भाई साहब, इसमें सबसे पहले हमें कुछ नहीं करना है, बेसिक सी चीज़ जो हम जानते हैं वही हम यहाँ पे लिखेंगे। पहली भाई साहब की बाई डेफिनेशन से कि जो एक्सेलेरेशन होता है वो होता क्या है, सभी जानते हो आप। जो एक्सेलेरेशन होता है हमारा वो D B over D T होता है, ये हम जानते हैं, है ना, ये इंस्टेंटेनियस होता है। अब इंस्टेंटेनियस का ही इंटीग्रेशन करके हम पूरा निकालेंगे, देखते जाओ कैसे। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये तो क्लियर है सभी के लिए।
अब इसको हम क्या करेंगे, इस वाली चीज़ को उधर भेज देंगे, मतलब कि ये हो जाएगा यहाँ पे इसके संग मल्टीप्लाई, मतलब ए डी टी हो जाएगा और ये हमारा डी बी डी बी रह जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि यदि इधर ए है इधर टी है तो इसका कोई कनेक्शन नहीं बनेगा, ये जो चीज़ है वो बाहर जाएगी। देखो कैसे आएगी, क्या होगा अभी बताता हूँ। तो जब हम इंटीग्रेट इसको करेंगे बोथ साइड, इंटीग्रेशन हम किस लिए कर रहे हैं, क्योंकि हमें जो है ये दोनों साइड, जब ये दोनों चीज़ें बराबर हैं तो इनके दोनों साइड एरिया भी बराबर होंगे। तो हम इन दोनों को इंटीग्रेट कर रहे हैं इसलिए क्योंकि हमें इन दोनों साइड के चाहिए एरिया चाहिए, और जैसे ही हमें इन दोनों साइड में एरिया मिलेगा हमें कोई ना कोई रिलेशन मिल जाएगी। अब हम जो ले जा रहे हैं वो ऐसे ले जा रहे हैं कि जो डी बी है उसको हम वी नोट से भी ले जा रहे हैं, मतलब इनिशियल से लेके फाइनल ले जा रहे हैं, और जो डी बी है वो एज इट इज़ ही रहेगा। तो यहाँ पर हमने ये वी नोट से लेके वी तक में लिमिट लगा दी है, D B as it is है, ए डी टी को हम ऐसे ही रखेंगे, और इसकी जो डी टी है वो उसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, जीरो से लेके टी तक है। जो हमने अभी देखा था कि जो समय हमारा वो जीरो से लेके टी तक जा रहा था। हमने अभी आपसे कहा है यदि ये हमारा टी होता तो हम इसके संग रखते नहीं हैं, ये हमारी चीज़ इसके मतलब टी के बराबर की नहीं है, मतलब टी यहाँ पे कोई भी इसका काम नहीं हो रहा है इसे, तो ए को भाई साहब बाहर फेंक दो, क्यों यहाँ पे ये कांस्टेंट की तरह वर्क कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी इसका वेरिएबल नहीं हो रहा था, इसको हमने बाहर कर दिया, इसका इंटीग्रेशन से कोई नाता नहीं है। ये हो गया खुले विचार का आदमी, है ना। अब जो डी बी है उसका तो होगा, तो डी बी का जैसा अभी हमने आपसे बताया था क्या होगा, तो उसी तरह से होगा जैसा हमने डी एक्स किया था, तो डी बी भी वहीं से ही होगा। तो हम जब डी बी का करेंगे ये डी बी का, तो डी बी कैसे दे देगा हमें, ये v प्लस का c देगा। अब चूंकि यहाँ पे मैंने कहा है आपसे ये सारी चीज़ें जो है वेरिएबल में हो रही हैं, इसलिए कांस्टेंट का कोई फंडा नहीं लगेगा। हम सिंपली जो डी बी है डी बी रखेंगे, इसमें हम सिंपल से इसका जो v में लिमिट लगाएंगे, लिमिट वी नोट से लेके v लगेगी, जिसमें से ये v पहले v रह आ जाएगा, मतलब इसमें ये जो चीज़ है ना v वाला, वो उसमें v में पुट करेंगे, तो v में पुट करेंगे v आ गया, फिर माइनस लगा के वी नोट को पुट कर दिया। तो ऐसे करके हमने यहाँ पे ये वाली चीज़ लिख दी। वहीं पे हमने जब इसको a को लिखा तो a तो एज इट इज़ ही रह जाएगा। वहीं पे t की जब लिमिट हम पुट करेंगे, जब t में ये जो t है उसमें जब लिमिट पुट होगी जीरो से लेकर t तक की, तो t तो t पुट हो गया, माइनस का जीरो तो माइनस का जीरो का तो खेल ही नहीं है, तो t एज इट इज़ रह जाएगा। मतलब कुल मिला के हमें जो आखिरी में इक्वेशन मिलेगी वो ये मिल जाएगी। और अब भी हमने इसको भी पहले निकाल चुके जो कि होती v equal to V naught plus A T. तो पहली इक्वेशन हमें इस तरह से ये मिल जाएंगी। और मैंने इसमें कुछ भी नहीं किया अलग से, जो चीज़ें हैं वही एज इट इज़ लिखी हैं। ए बाहर क्यों निकला, क्योंकि ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट का कोई मतलब नहीं है। यदि इसकी जगह टी होता तो हम टी का इंडिकेशन करके टी का स्क्वायर कर देते, लेकिन ए हमारा इस टी से कोई भी मेल नहीं करता है ना।
ये क्लियर हो गई होगी आपको बात। वहीं पे आगे हम बढ़ाते हुए इसको ऐसे लिख सकते हैं कैसे भाई साहब की जो हमारा वेलोसिटी होता है वो हम जानते हैं क्या होता है, d x over d t होता है। बहुत बढ़िया। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा d x over d t है इसको भी हम जो एक्सेलेरेशन वाले के संग किया था वैसे ही करेंगे, मतलब इस डी टी को इधर भेज देंगे, डी एक्स अकेला रह जाएगा तो ये डी एक्स ऐसे रह जाएगा, वी डी टी ऐसे जाएगा। अब चूंकि यहाँ से हम जब इसको दोनों साइड इंडिकेशन कर रहे हैं तो हम क्या करने वाले हैं कि दोनों साइड इसमें एरिया निकालने वाले हैं। तो यहाँ से जब इसका इंडिकेशन होगा, लिमिट पुट होगी, तो यहाँ से जब डी एक्स में होता है तो डी एक्स हमारा डी एक्स नॉट से लेके एक्स तक जाएगा। अब डी एक्स नॉट एक्स का क्या मतलब है कि जब हमारा कोई ऑब्जेक्ट उसकी ओरिजिनल पे था, मतलब एक्स नॉट पे था, तो वो एक्स पर पहुंचा, मतलब एक्स नॉट से वो एक्स, एक्स पर पहुंचा, तो वो यहाँ पे बोल रहे हैं हम। तो x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक लाई कर रही है, एक्स नॉट से, मतलब एक्स नॉट मैं यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कि x मेरा इनिशियल, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट की जो इनिशियल पोजीशन है वो एक्स नॉट है और फाइनल उसकी x है, तो वो हमने लिखा है। यहाँ पे हम इसको जो है टाइम को फिर से जीरो से लेकर टी तक ही पहुँचाएंगे। V यहाँ पे देखो इसका और इसका कोई मेल नहीं है, इसलिए जो v है वो बाहर आ जाएगा। वहीं पे dx का इंटीग्रेशन अब भी हमने किया है वही हम कर देंगे और उसमें जो है लिमिट को भी पुट कर देंगे। अब देखिए ज़रा साइड में शायद इन्होंने बताया है इसको करके, तो वही देखिए यहाँ पे किया है इन्होंने, ये देखिए किधर गया, तो ये आपका यहाँ पे इतना हमने कर लिया है खेल। अब आगे का जो खेल है वो देखिए इन्होंने ऐसे किया कि पहले वाले में इन्होंने क्या किया है, देखिए अभी मैं जो साइड में कर देता हूँ, इन्होंने पहले वाले को एक्स नोट्स को एक्स ले गए हैं और ये इधर क्या था हमारा, ये डी एक्स था। तो डी एक्स हमारा क्या होता है, एक्स होता है। एक्स में जब आप लिमिट पुट करोगे तो कैसे लिमिट करोगे, पुट करोगे, एक्स नोट से लेके एक्स करोगे तो पहले एक्स आ जाएगा, माइनस का एक्स नोट आ जाएगा, तो हम एज इट इज को ऐसे रख देंगे, ये रख दिया है। दूसरे वाले में क्या कर रहे हैं हम, तो दूसरे वाले में हम जो हैं क्या करना चाह रहे हैं, तो हम उस भी को बाहर नहीं ले जा रहे हैं। हम ऐसा करते हैं कि इस जो भी था हमारा, उस भी की जगह पे हम you not या जो we not है मेरा और प्लस का ए टी है उसकी वैल्यू डाल देता हूँ। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो भी रिलेशन बनाई है उसमें मेरा टाइम का खेल हो चुका है, फाइनल इनिशियल वेलोसिटी का खेल हो चुका है, एक्सेलरेशन का हो चुका है। अब मैं चाहता हूँ कुछ और मुझे अलग मिले, तो इसलिए मैंने क्या करा, यहाँ पे भी को सब्स्टिट्यूट कर दिया है किससे, इससे। तो ये जब मैंने कर दिया है तो यहाँ से मेरा इसका क्या हो जाएगा, ये जो चीज़ है मेरी इसके संग जब आएगी तो ये तो बाहर ही जाएगी आराम से, है ना, है ना। इस देखो उन्होंने कैसे किया मैं बता देता हूँ। उन्होंने सिंपल ऐसे किया है, देखो कि ये मेरा जीरो से लेके टी था, ये मेरा क्या भाई साहब we note है प्लस का ए टी है और यहाँ से मेरा ये डी टी है, इतना ही था। मैंने इसको ऐसे किया कि मेरा ये रहा भाई साहब, ये टी रहा, अब इसको मैं we note को मल्टीप्लाई बाई डी टी कर सकता हूँ, प्लस का मेरा जो ए टी है उसको मैं डी टी कर सकता हूँ, यही कर सकता हूँ। अब मैं इसको अलग अलग ऐसे करके डिफ्रेंशिएट कर दूंगा, इधर जीरो से लेके टी गया, यहाँ से ये जाएगा तो we note तो बाहर आ जाएगा, डी टी का तो भाई साहब टी होता तो टी मल्टीप्लाई में चला जाएगा प्लस के संग। उसके अलावा हमारा जो ए है वो बाहर आ जाएगा एज इट इज़। उसके अलावा जो टी का स्क्वायर होगा और टी का स्क्वायर जब ऊपर होगा तो ये टी का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे भी एक टू हो जाएगा, वो यहाँ पे हुआ है तो वो ही इन्होंने यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो इसको जो इधर नीचे ने लिख के इधर हाफ करके लिख दिया, तो ऐसे ही इन्होंने इधर किया है जो मैंने अभी ऊपर करा है। और इसको जब आप कर लोगे, इसको आप इधर जब भेज दोगे तो आपको जो है पूरा जो हमने अब भी किया था वही चीज़ मिल जाएगी। मतलब कि हमारा जो x माइनस का एक्स नोट होता है वो एक्चुअल में क्या होता है, x ही होता है। और हमें जो है ये सेकंड इक्वेशन भी मिल जाएगी इंटीग्रेशन से, है ना। तो ये हमें कौन सी मिल गई है, सेकंड मिल गई है। और वी कैन राइट हम जो है A equal to D V over D T D V और इस तरह से, हाँ इसको जो है सिंपल भी आप ऐसे कर सकते हो। देखो D V over D T है तो उसको D V over D T को आप कैसे लिख सकते हो, तो डी वी ओवर आप जो है उसको डी एक्स डी एक्स तो ऐसे ही कट जाएगा, तो हम ऐसे लिख सकते हैं, सभी जानते हो। तो हम ये जानते हैं कि जो D x over D T होता है वो क्या होता है, वेलोसिटी होता है, और D V over D x कोई रोल नहीं रहेगा, ऐसे ही रह जाएगा। और इसको हम इस तरह से ऐसे भी लिख सकते हैं कि वी डी वी और ए डी एक्स लिख सकते हैं। देखो हम जो है कुल मिला के ये चाहते हैं कि हमारी जो रिलेशन है वो मिल जाए, किसी भी विधि से मिले, कुछ भी हो, हमें बस रिलेशन चाहिए। तो हम इसमें क्या कर रहे हैं, अपने अपने खेल लगा रहे हैं। हमने कौन सा खेल लगाना चाहा, हमने एसलेशन और इसके बीच में खेल लगाना चाहा था, हमने वही किया है। तो हमने उठा के क्या करा, इस डी एक्स को ए के संग भेज दिया और ये B D B B D B रह गया है। दोनों साइड हम क्या करेंगे, उठा के इंटीग्रेशन कर देंगे। अब चूंकि ये वी भी है और ये भी भी है तो आपस में इनका समझौता तो हो ही जाएगा। मतलब कि अब यहाँ से क्या होगा, जब इसको करोगे आप कंटिन्यू, तो आप जब इसका क्या करोगे, जो v और डी भी है तो जब इसका आप इंटीग्रेशन करोगे तो v आपको स्क्वायर में मिलेगा और नीचे भी आपको एक नीचे आपका एक टू मिलेगा। और फिर जब आप इसमें लिमिट पुट करोगे कहाँ से कहाँ तक, वी नोट से लेके वी तक में, तो पहले वाले में तो वी स्क्वायर ओवर टू हो जाएगा और दूसरे में V naught square over two हो जाएगा। इस तरह से आपको करना है, कुछ नहीं है, सिंपल चीज़ है, तो वो आप यहाँ पे कर लोगे। अब देखिए हो क्या रहा है यहाँ पे, अब इस डी ए का और डी एक्स का कोई कनेक्शन नहीं है एक दूसरे से, ए को बाहर भेज देंगे, एक्स अकेला का इंटीग्रेशन होगा, मतलब वन का तो एक्स ही दे देगा, ये हमें ये वैल्यू मिल जाएगी। और जो है हम अब भी हमने किया था ये वाला मैंने आपको साइड में करके बताया था, वो चीज़ हमें ऐसे मिल जाएगी। और यहाँ से ये टू है, इसको उधर मल्टीप्लाई में भेज देंगे और यहाँ से हमें ये पूरी थर्ड इक्वेशन मिल जाएगी मोशन की। तो यहाँ पे हमने तीनों इक्वेशन को निकाल दिया है इंटीग्रेशन की हेल्प लेके। अब आपके अंदर मैं जानता हूँ डाउट यही आया होगा कि हमने इस तरह से ऐसा क्यों किया, हमने इसमें इसको पुट क्यों किया। तो भाई साहब क्यों पुट किया है, किस लिए पुट किया, उसका आंसर सिर्फ इतना ही सही है कि हमको किसी भी तरह से रिलेशन बनानी है, चाहे हम इसको इस तरह से पुट करके लाएं, आप चाहो तो अपने अनुसार आपको पुट करके ले आओ। मतलब हमें किसी भी तरह से क्या करना है, जो हमने ग्राफिकल में इक्वेशन हमने बनाई थी अपनी आवश्यकता अनुसार ग्राफ मेथड से, तो वही हम क्या कर रहे हैं, अपनी आवश्यकता अनुसार मेथड या फिर जो हमारी आइडेंटिटीज है उनको बना रहे हैं। आप अपने तरीके से बना सकते हो, आप चाहो तो उसको थोड़ा और अलग लिख दो और कुछ कर लो, अब अपने तरीके से करके देख लो। जो आपकी बुक में दिया गया है उन्होंने अपनी सहूलियत के हिसाब से इसको लिखा हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है एकदम रूल है कि भाई साहब इंटीग्रेशन करोगे तो आपको ये डी बी डी एक्स ऐसा ही लेना पड़ेगा, आप ऐसा कुछ नहीं है, है ना।
आप अपने तरीके से आप इंटीग्रेट करके देखिएगा, अपनी तरीके से वैल्यू पुट करिएगा, आपको आंसर ज़रूर मिलेगा। तो ये इन्होंने अपनी तरफ से किया और इस तरह से इन्होंने क्या करा है, इसको निकाल दिया। अब इनसे हुआ क्या फ़ायदा है, हमने ग्राफ से किया और इससे किया तो अंतर क्या पड़ा हमें, तो अंतर इतना सा पड़ा है कि इसमें ये एडवांटेज रहता है हमारे लिए कि this method is that is can be use for motion with non uniform acceleration also. मतलब कि इससे करने से हमें जो इंटीग्रेशन हम कर रहे हैं तो इससे हमें ये फ़ायदा रहता है, यदि हमारा कोई पे भी मोशन नॉन यूनिफॉर्म था और हमने भी पढ़ा था कि नॉन यूनिफॉर्म के संग हमारी जो पहली जो काइनेटिक इक्वेशन ऑफ मोशन है वो नहीं लगती है, लेकिन इंटीग्रेशन से जो हम करते हैं उसमें हम नॉन यूनिफॉर्म को भी, जो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है उसको भी कर सकते हैं, ये आपको याद रखना है। अब कुछ इसके एग्जाम्पल दिए गए हैं तो वो मैं अगली वीडियो में लाऊंगा, क्योंकि वैसे ही इसकी लेंथ थोड़ी बढ़ चुकी है, तो अगले लेक्चर में आप एग्जाम्पल ले लेंगे। बाकी इतना कुछ भी इसमें डाउटफुल नहीं था कि जो आपको ना समझ आया होगा, सिंपल से बैठ के एक बार देख लीजिएगा। यदि आप चाहते हो कि मैं इसको one by one step by step पूरी आपको derivation एक पूरे पीडीएफ के फॉर्म में दे दूं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा कि मैं आपको जो है साइड में कहीं पे करके स्टेप बाय स्टेप दे दूंगा। क्या रहता है Ncert में कुछ स्टेप ये खा जाते हैं बीच में। अब इन्होंने जो है कहीं कहीं पे ऐसे नहीं बताया कि भाई साहब ये भी इधर डी बी कैसे हो गया, किस तरह से क्या होगा, वो थोड़ा सा क्या रहता है वो शॉर्ट में करना चाह रहे हैं, क्योंकि एक एक स्टेप वो बताऊंगे आप सब जान रहे हो, आपकी एक ही किताब में पूरा बैग भर, भर जाएगा। तो वो चाहते हैं कि आपको थोड़ी चीज़ बताएं लेकिन ज़रूरी बताएं, तो वो क्या करते हैं कहीं कहीं पे कुछ चीज़ें काट देते हैं, लेकिन क्या होता है कईयों को समझ नहीं आ पाती हैं और वो हम, हम पूर्ति करते हैं उसकी। तो इसलिए मैंने ये पूरा अलग से बना के आपको इसलिए बताया क्योंकि कुछ कुछ बच्चों को ये ऐसा डाउट रहता है कि सर इसमें ये कहाँ से आ गया, वो कहाँ से आ गया, वो कहाँ चला गया, तो वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। बाकी कोई भी डाउट गया होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला पड़ा है, आप जाइए वहाँ पर हमसे डाउट पूछ लीजिएगा। ये जो एग्जाम्पल है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल और बहुत ईजी एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल को करने के बाद हम पूरे एप्लीकेबल हो जाएंगे कि हमने जो अभी इक्वेशंस निकाली हैं उनका यूज़ है क्या। तो इस एग्जाम्पल को हम अगले लेक्चर में करेंगे और हम ये समझेंगे कि इन इक्वेशन से हम इस वाले एग्जाम्पल को कैसे सॉल्व कर सकते हैं और इसमें हमसे क्या पूछा जा रहा है। तो इस लेक्चर में इतना ही था, और यदि आपने पूरा और लास्ट तक देख लिया तो प्लीज़ जो है इसको ढाई सौ लाख का जो है टारगेट है ढाई सौ लाख पहुँचा दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.